डिप्टी सीएम को, और उन्होंने कहा कि 25 की 25 सीटें हम जीत रहे हैं। लेकिन पीपी चौधरी पाली बेहद मजबूत सीट, भरतपुर से congress प्रत्याशी जाटव भी आगे चल रही हैं, ये भी एक महत्वपूर्ण पाली लोकसभा सीट से पीपी चौधरी 53,000 वोटों की बढ़त बनाए हुए हैं, bjp का गढ़ है पाली।
तो चलिए आशीष, एक एक करके सारी सीटों के बारे में बता देते हैं।
लेकिन जी
सबसे पहले जयपुर शहर में bjp की मंजू शर्मा आगे, प्रताप सिंह खाचरियावास पीछे। जयपुर ग्रामीण में congress के अनिल चोपड़ा आगे, bjp के राव राजेंद्र सिंह पीछे। जोधपुर में गजेंद्र सिंह शेखावत आगे, करण सिंह उचियारड़ा पीछे। अजमेर में भागीरथ चौधरी आगे, रामचंद्र चौधरी पीछे। सीकर में आईएनडीआई गठबंधन के माकपा के अमराराम आगे, bjp प्रत्याशी स्वामी सुमेधानंद सरस्वती पीछे। उदयपुर में bjp के मन्नालाल रावत आगे, उदयपुर कलेक्टर रह चुके congress प्रत्याशी ताराचंद मीणा दूसरे नंबर पर। बीकानेर में अर्जुन राम मेघवाल आगे, तो वहीं गोविंद राम मेघवाल पीछे। कोटा में लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला तकरीबन 3000 वोटों से आगे, bjp के बागी और congress प्रत्याशी प्रहलाद गुंजल पीछे। अलवर में भूपेंद्र यादव आगे और congress के ललित यादव पीछे। बाड़मेर में हॉट सीट पर congress के उमेदाराम बेनीवाल काफी ज्यादा सीटों से आगे, तकरीबन 33,000 वोटों से आगे। वहीं दूसरे नंबर पर रहे ravindra singh bhati और उसके बाद तीसरे नंबर पर केंद्रीय मंत्री कैलाश चौधरी। पाली में दो बार से सांसद पीपी चौधरी आगे, संगीता बेनीवाल पीछे। नागौर में प्रदेश की सबसे ज्यादा चर्चा में रहने वाली नागौर सीट में हनुमान बेनीवाल तकरीबन 7,000 से ज्यादा वोटों से इस राउंड में आगे चल रहे हैं। ज्योति मिर्धा पिछड़ती नजर आ रही हैं। भरतपुर में congress की संजना जाटव आगे, bjp के रामस्वरूप कोहली पीछे। दौसा हॉट सीट, दौसा से congress के मुरारी लाल मीणा काफी ज्यादा वोटों के अंतर से आगे और bjp के कन्हैया लाल मीणा दूसरे नंबर पर पीछे। झुंझुनू में ब्रजेंद्र ओला congress की ओर से आगे, दूसरे राउंड की गिनती पूरी होने के बाद bjp के शुभकरण चौधरी अभी भी पीछे। भीलवाड़ा दो राउंड की गिनती के बाद bjp के दामोदर अग्रवाल तकरीबन 28,000 से ज्यादा वोटों से आगे। पूर्व विधानसभा अध्यक्ष डॉक्टर सीपी जोशी इस वक्त पीछे। बांसवाड़ा डूंगरपुर पांचवें राउंड की गिनती के बाद राजकुमार रोत सबसे आगे, bjp प्रत्याशी महेंद्रजीत सिंह मालवीय तकरीबन 31,000 वोटों से पीछे। जालौर सिरोही पूर्व सीएम ashok gehlot के बेटे वैभव गहलोत चुनावी मैदान में, लेकिन bjp के प्रत्याशी लुम्बाराम चौधरी 25,000 से ज्यादा वोटों से आगे, वैभव गहलोत इस वक्त पीछे। चित्तौड़गढ़ दूसरे राउंड की गिनती पूरी, bjp प्रत्याशी प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी तकरीबन 18,000 वोटों से आगे, congress प्रत्याशी उदयलाल आंजना पीछे। राजसमंद में महिमा विश्वेश्वर सिंह तकरीबन 73,000 वोटों से आगे, congress प्रत्याशी दामोदर गुर्जर पीछे। श्रीगंगानगर congress प्रत्याशी कुलदीप इंदौरा अब 12,000 से सीधे 15,000 वोटों के अंतर से आगे, bjp प्रत्याशी प्रियंका बैलान इस वक्त पीछे। टोंक सवाई माधोपुर से congress के हरिश्चंद्र मीणा आगे, bjp के सुखबीर सिंह जौनपुरिया पीछे। एंटी इनकम्बेंसी चूरू में congress के राहुल कस्वा तकरीबन 15,960 वोटों से आगे, देवेंद्र झाझड़िया अभी अभी पीछे।
करौली धौलपुर 5 राउंड की गिनती के बाद congress के भजनलाल जाटव 27,000 से ज्यादा वोटों से आगे, bjp की इंदु देवी जाटव इस वक्त पीछे। झालावाड़ 12 आखिरी सीट, यहां से पूर्व सीएम vasundhara raje के बेटे दुष्यंत सिंह तकरीबन 34,500 वोटों से आगे, पूर्व मंत्री प्रमोद जैन भाया की पत्नी उर्मिला जैन भाया पीछे, यानी कि दूसरे नंबर पर। और 25 के 25 सीटों में 13 सीटों पर bjp, 11 सीटों पर congress आगे, एक सीट पर अन्य की बढ़त बनी हुई।
तो ये ओवरऑल आंकड़े हमने आपको बता दिए, आपने सुना एक एक सीट पर कौन आगे कौन पीछे, लेकिन बाजी किसने मारी ये भी अगले कुछ घंटों में आपको बताएंगे, क्योंकि अभी 28, 27, 25 राउंड तक काउंटिंग होनी है। अलग अलग सीटों पर अलग अलग राउंड्स हैं, वहां पर काउंटिंग होगी। लेकिन ओवरऑल टैली देश की 543 लोकसभा सीटों के रुझान हमारे सामने आ चुके हैं। इनमें से एक bjp जीत चुकी है सूरत वाली सीट, लेकिन बाकी अगर ओवरऑल देखें तो bjp 292 के आसपास दिखाई दे रही है, nda गठबंधन दिखाई दे रहा है, bjp का आंकड़ा 250 के इर्द गिर्द है। इंडिया गठबंधन 222 पर पूरा मिलाकर दिखाई दे रहा है। bjp में इंडिया गठबंधन को थोड़ा लाभ मिला है और उसने यहां पर लीड लिया। लेकिन देखिए ये ग्राफिक्स के माध्यम से हम आपको दिखा रहे हैं राजस्थान का हिसाब किताब। bjp 13 सीटों पर यहां पर बढ़त बनाए हुए है, ये सब बढ़त है, लेकिन कुछ सीटों पर बढ़त निर्णायक होती जा रही है, जैसा कि जिक्र अभी हार्दिक ने किया। राजसमंद में एक तरफा मामला जा रहा है, जयपुर शहर में एक तरफा जा रहा है, पाली में एक तरफा जा रहा है, चित्तौड़गढ़ में एक तरफा जा रहा है। ये वो कुछ सीटें जहां पर, लेकिन कुलदीप इंदौरा को देख लीजिए, congress पार्टी के कैंडिडेट ये आगे चल रहे हैं। भरतपुर से संजना जाटव, रामस्वरूप कोहली इनके सामने है, ये नौवें राउंड में आगे चल रही है। नौवां राउंड बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। दौसा से congress के मुरारी लाल मीणा आगे चल रहे हैं, यहाँ पर साख दांव पर लगी है किरोड़ी लाल मीणा की। श्रीगंगानगर में congress के कुलदीप इंदौरा को जबरदस्त बढ़त मिली है। कुलदीप इंदौरा 30,999 वोटों से आगे चल रहे हैं। तो यह आंकड़ा अपने आप में हैरान कर देने वाला हो जाता है। शुरुआत में कहा जा रहा था कि bjp 25 के 25 क्या जीत पाएगी क्या, लेकिन इन सब के बीच में जो आंकड़ा अब आया उसने हैरान करके रख दिया। हर एक सीट पर टक्कर, लेकिन जो दिग्गज थे उन दिग्गजों ने अपनी साख बचाने में कामयाबी हासिल की है। कैलाश चौधरी को अगर छोड़ दिया जाए, क्योंकि कैलाश चौधरी नंबर 3 पर दिख रहे हैं। ये मौजूदा बाड़मेर जैसलमेर का हिसाब किताब है और रविंद्र भाटी नंबर 2 पर चल रहे हैं। उम्मेदाराम बेनीवाल bjp और निर्दलीय भाटी के बीच लड़ाई का फायदा उठाते दिखाई दे रहे हैं और उम्मेदाराम बेनीवाल यहां पर अच्छी खासी बढ़त के साथ में आगे हैं। लेकिन बांसवाड़ा डूंगरपुर की सीट की बात करना बड़ा जरूरी। बांसवाड़ा डूंगरपुर की अगर हम बात करें, महेंद्रजीत मालवीय।